हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है ध्रुविल और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में dhruvil's online study. आज मैं आपको बात करने वाला हूँ class seventh lesson number 4 simple equations exercise 4.1 question number 4, write equations for the following statements. तो इसमें हमें करना क्या है, यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, यहाँ पे कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उस स्टेटमेंट्स में से हमें उसकी इक्वेशन लिख, लिखनी है, ठीक है। तो फर्स्ट सम करते हैं। फर्स्ट सम है the sum of numbers x and y is 9। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सम है, सम दिया गया है। सम का मतलब क्या होगा, एडिशन होगा। किसके बीच में एडिशन होगा, इन दोनों के बीच में एडिशन होगा। तुम क्या लिख देंगे, इन दोनों के बीच में एडिशन होगा तो क्या लिख देंगे, x plus four is equal to 9। बन गई हमारी इक्वेशंस। फर्स्ट की इक्वेशन हो जाएगी x plus four is equal to 9। अभी हम सेकंड करते हैं। सेकंड है 2 subtracted from y is 8। तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे सब्ट्रैक्टेड दिया गया है तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, माइनस करेंगे। किसके बीच में माइनस करेंगे, 2 और y के बीच में माइनस करेंगे। अभी यहाँ पे फ्रॉम दिया गया है, देखो यहाँ पे फ्रॉम दिया गया है तो हम क्या लिखेंगे, y minus 2। तो बेसिकली फ्रॉम क्यों दिया गया है यहाँ पे, आपको पता चलने के लिए कि y में से 2 को माइनस करना है, y में से 2 को माइनस करना है। तो y minus two is equal to eight यहाँ पे दिया गया है, 8 यहाँ पे दिया गया है। देखो थर्ड करते हैं, 10 टाइम्स a is 70। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, 10 टाइम्स a मतलब 10 इंटू ए हो गया। 10 इंटू ए क्या हो जाएगा, 10 ए हो जाएगा। 10 a is equal to 70 हो गया हमारा थर्ड इक्वेशन। फोर्थ करते हैं, the number b divided by 5 gives 6। So हम क्या लिखेंगे यहाँ पे कि b divided by 5, divided by 5, तो हम क्या करेंगे, b divide by 5, b upon 5 is equal to 6। यहाँ पे दिया गया है गिव्स 6, हम ये लिख देंगे। ये हमारी फोर्थ की इक्वेशन आ गई। अभी हम फिफ्थ करते हैं, फिफ्थ करते हैं, 3/4 ऑफ अ टी is 15। तो हमें इसमें क्या करना होगा, 3/4 ऑफ टी मतलब इंटू टी हो जाएगा is equal to 15। But ये तो हमारी इक्वेशन नहीं होगी ना, तो हम इसको क्या लिखेंगे, इसको क्या लिखेंगे, 3t upon 4 is equal to 15। ये हमारी हो जाएगी इक्वेशन फिफ्थ की। ओके, अभी हम सिक्स की इक्वेशन करते हैं। 7 times m plus 7 gets you 77। So 7 times m मतलब 7 इंटू एम हो जाएगा। 7 इंटू एम को कैसे लिखेंगे, 7 एम लिखेंगे। 7 एम प्लस प्लस 7, यहाँ पे प्लस 7 लिख देंगे, gets you 77। So is equal to 77। Simple, six का आंसर आ गया।
यहाँ पे सेवन्थ का लिखेंगे, सेवन्थ में यहाँ पे स्पेस नहीं है तो नीचे लिख रहा हूँ मैं। Seventh, one fourth of a number x minus four gives you four. Okay, तो one fourth of a number x, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, एक्स अपॉन फोर लिख देंगे, ठीक है, एक्स अपॉन फोर। और यहाँ पे माइनस फोर लिखा गया है, यहाँ पे माइनस फोर है तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, minus four is equal to what, gives you four, यहाँ पे फोर लिख देंगे, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम एट्थ वाला सम करेंगे। एट्थ वाला, एट्थ वाला क्या है, if you take away six from six times y you get sixty. तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ्रॉम दिया गया है, फ्रॉम दिया गया है, तो अगर फ्रॉम दिया गया होता है ना तो हम क्या करेंगे, इसको पहले लेते हैं, इसको पहले लेते हैं, तो हम क्या लिखेंगे, सिक्स टाइम्स वाई क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू वाई हो जाएगा, तो सिक्स वाई लिख देंगे, सिक्स वाई माइनस सिक्स करेंगे, यहाँ पे फ्रॉम है, मैंने बोला पहले ही, तो six y minus six is equal to what, यहाँ पे लिखा गया है यू गेट सिक्सटी, यहाँ पे हम लिख देंगे सिक्सटी, सिक्सटी, ठीक है। नाइन्थ सम करते हैं, नाइन्थ, नाइन्थ वाला करते हैं। If you add three to one third of z you get thirty. तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे वन थर्ड ऑफ जेड लिखा गया है, वन थर्ड ऑफ जेड क्या हो जाएगा, जेड अपॉन थ्री हो जाएगा, जेड अपॉन थ्री। यहाँ पे ऐड लिखा गया है, add three to one third of z, तो हम क्या लिख देंगे, प्लस थ्री लिख देंगे। और यहाँ पे क्या लिखा गया है, यू गेट थर्टी, तो हम क्या लिख देंगे, इज इक्वल टू थर्टी। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फोर, एक्सरसाइज 4.1 का, बहुत इजी क्वेश्चन थे। तो thank you for watching, please like share and subscribe the channel and press the bell icon.